हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? बिस्किट या कुकीज़ ऐसी चीज़ होती है जो बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आती हैं। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही टेस्टी, जिन्हें कराची बिस्किट भी कहा जाता है, बेकरी स्टाइल के आटा के बिस्किट, जिन्हें मैंने बनाया है घर में बिना अवन के। बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार होंगे और आप देख सकते हैं इनका टेक्सचर कि कितने अच्छे खस्ता बिस्किट हमारे बनकर तैयार हुए हैं। एक ये टूटा हुआ था तो मैं अंदर से आपको इसी का टेक्सचर दिखा देती हूँ कि ये कितने अच्छे और एकदम क्रिस्पी बिस्किट हमारे बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं कि अंदर से भी कितना अच्छा टेक्सचर है। तो चलिए बनाते हैं इन बिस्किट को। पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिए। ड्राई फ्रूट्स जो भी आपके पास अवेलेबल हो ले सकते हैं। तो मैंने पाँच छः बादाम और पाँच छः काजू को ले लिया है। आप इसमें पिस्ता भी डाल सकते हैं, मगज के शीट भी डाल सकते हैं, मतलब जो भी आपके पास एट द टाइम अवेलेबल हो। ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ नहीं है तो आप कहें कि अब हम इसे कैसे बनाएँ, तो इसमें टोटल आपकी चॉइस है। तो अब इन बिस्किट को बनाने के लिए ध्यान रखना है मेज़रमेंट का। तो मेरे पास ये मेज़रिंग कप थे, अगर आपके पास ना हो तो आप घर की कोई कटोरी या कप सेट कर लें, लेकिन सारे सामान को मेज़र करके डालें। तो अब मैं ले रही हूँ सबसे पहले ये वन थर्ड कप घी, जो मैंने जमा हुआ घी लिया है। आपको ध्यान रखना है कि इन बिस्किट को बनाने के लिए आपको मेल्टेड घी नहीं लेना है। अगर आपके पास मेल्टेड घी है तो आप हल्का सा उसे फ्रिज में रखकर सेट कर लें। वैसे तो अब सर्दियां हैं, घी जमा ही रहता है। और इसी में मैं ऐड कर दूंगी वन थर्ड कप के करीब पिसी हुई चीनी। तो इन दोनों चीज़ों को अब मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इन दोनों चीज़ों को अब हमें फेंटना है जब तक कि एकदम फ्लफी ना हो जाए और ये हमारा घी चीनी का मिक्स बिल्कुल जैसे विप्ड क्रीम होती है उस तरीके से ना बन जाए। चार से पाँच मिनट आपको इसको फेंटने में लगेंगे, बिल्कुल फ्लफी और एकदम स्मूथ सा ये मिक्स आपका बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए आप देख सकते हैं, मैं आपको सारी चीज़ें आज आराम आराम से दिखाऊंगी जिससे आप कभी भी बिस्किट बनाएं तो आपके बिस्किट एकदम परफेक्ट बने। तो देखिए पाँच छः मिनट हो गई हैं इसको फेंटते हुए और एकदम फ्लफी मिक्सचर नज़र आ रहा है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर हो तो आप उससे भी फेंट सकते हैं, तो आपका छः सात मिनट का काम सिर्फ एक या दो मिनट में हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है। मैंने हाथ से इसीलिए दिखाया क्योंकि सभी के पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं होता है। तो देखिए कितना स्मूथ और एकदम फ्लफी सा मिक्स हमारा घी चीनी का बन चुका है। आप टेक्सचर भी देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसा है जैसे कि व्हिप्ड क्रीम होती है और क्वांटिटी में भी ये काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। तो अब आप इसके ऊपर रख लें एक स्ट्रेनर और इसमें अब मैं डालूंगी एक कप गेहूं का आटा। आपको ध्यान रखना है दबा दबा कर कप को नहीं भरना है, बस हल्का सा ऐसे भरें और डाल दें। और एक अच्छे टेस्ट के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर की। मैंने ये नॉर्मल नेस्ले का जो डेयरी वाइटनर आता है वही लिया है। जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो मिल्क पाउडर इसमें डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैंने इसमें डाला दो बड़े चम्मच ही कस्टर्ड पाउडर। मैंने विकफील्ड वाला कस्टर्ड पाउडर लिया है, काफ़ी अच्छा टेस्ट है इसका।
और अब मैं डालूँगी इसमें आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर की। इसको भी मैंने फील कर लिया है, आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। चम्मच को इस तरीके से बस ऊपर से स्मूथ कर लें, इस तरीके से बेकिंग पाउडर आप इसमें डालें। और बिल्कुल वन एट चम्मच, ये मेरा वन फोर चम्मच का स्पून था तो मैंने इसका हाफ बेकिंग सोडा डाला है और एक चुटकी नमक। नमक डालने से क्या होता है, कुकीज़ हो या बिस्किट हो, कोई भी चीज़ हो, मतलब मीठी चीज़ों का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब इन सारी चीज़ों को आपको छान लेना है। ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है जिससे आपका बेकिंग पाउडर वगैरह सब काफ़ी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा। तो मैंने काफ़ी अच्छे से इन्हें छान लिया है। मैं आटा थोड़ा चक्की से पिसवाती हूँ तो इसमें लिए इसमें थोड़ा सा ये जो चोकर है वो था तो वो निकल गया। अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स कट करके डाले थे वो इसमें डाल लें और मैं इसमें डालूँगी दो बड़े चम्मच टूटी फ्रूटी, क्योंकि कराची बिस्किट है तो इसमें टूटी फ्रूटी डालना बनता ही है, इसी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है बिस्किट का। और अब आप क्या करें, इन सारी चीज़ों को बहुत हल्के हाथों से मिक्स करें। आपको बहुत ताकत लगाकर इसको नहीं गूँथना है, बस बिल्कुल ऐसा जैसे एक कंबाइंड जैसा मिक्सचर हो जाए, बिल्कुल वैसा मिक्सचर हमें इसका बना लेना है। देखिए स्पैचुला से उतने अच्छे से नहीं मिक्स हो पा रहा है तो मैं इसे बहुत हल्के हाथों से मिक्स कर लूँगी। बस इसे मिक्स करते समय आपको यही ध्यान रखना है कि आपको बहुत ज़्यादा ताकत इसमें नहीं लगानी है। आप देखिए ये इस तरीके का क्रम्बलिंग सा मिक्सचर बनने वाला है। अगर आपको ऐसा लगे कि आपका मिक्स थोड़ा सूखा हो रहा है तो आप क्या करें, एक चम्मच घी और चीनी को फेंट कर अलग से वो इसमें मिक्स करें। इसमें दूध या पानी कुछ भी इसको कंबाइन करने के लिए ना डालें, क्योंकि दूध या पानी इसमें डाल देते हैं तो आपके जो बिस्किट हैं वो क्रंची नहीं बनते हैं और ना ही वो बहुत ज़्यादा फूल पाते हैं। तो देखिए मैंने इसको ऐसे मिक्स किया, लेकिन मुझे हल्का सा थोड़ा ये सूखा जैसा फील हो रहा था, तो मैंने एक चम्मच घी और चीनी को इस तरीके से अलग फेंट लिया है और उसको अब मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। तो देखिए मैं इसमें इस घी चीनी वाले मिक्स को डाल ले रही हूँ। अब ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो देखिए इस घी चीनी को भी मैंने इसमें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लिया। तो देखिए ये बिल्कुल क्रम्बली सा मिक्स हमारा हो गया है। अब मैंने इस तरीके से एक प्लास्टिक की शीट ले ली और इस पर मैं इस सारे मिक्सचर को डाल दूँगी। और अब आपको क्या करना है, हाथों से दबाते हुए इसका एक रोल जैसा बना लेना है। तो देखिए मैंने इस तरीके से इकट्ठा करते हुए इसको एक रोल की शेप में इस तरीके से हल्का सा दबाते हुए बना लिया है। थोड़ा सा बिखरा बिखरा मिक्स रहता है तो उतना फाइन आपका तुरंत नहीं बन पाएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके से किनारे भी दबाते हुए इसको एक रेक्टेंगल रोल में शिफ्ट कर लिया है। तो मुझसे ये पॉलीथीन से उतना अच्छे से नहीं हो पा रहा था, तो मैंने क्या किया, इसको एक फॉइल पेपर में ट्रांसफ़र कर लिया। तो देखिए फॉइल पेपर से ये काफ़ी अच्छे से हो चुका है। तो अब आपको करना क्या है, इसे आधा घंटे के लिए आप फ्रिज में रख दें। इससे क्या होगा, जो हमारे बिस्किट हैं वो एकदम खस्ता बनेंगे। आपने देखा होगा मार्केट के बिस्किट पर क्रैक्स रहते हैं, उसी तरीके से क्रैक्स के ऊपर आएँगे। तो मैंने इसे आधा घंटा रख लिया था।
और अब आप सावधानी से इसको खोलें तो ये हमारा जो मिक्स है वो सेट हो चुका है। अब आप ले लें एक शार्प सा चाकू और इसे इस तरीके से पीसेस में कट कर लें। ये थोड़ा सा बिखरा बिखरा मिक्स रहता है तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। आप अगर आपका बिस्किट इस तरीके से टूटे तो आप हाथों से सेट करके उसको वापस जोड़ सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने पीसेस को कट कर लिया। बीच बीच में कोई कोई बिस्किट टूट रहा था तो मैंने हाथों से उसको एक जगह कंबाइन कर लिया है। अब ऊपर से थोड़ा अट्रैक्टिव दिखाने के लिए मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। इससे ये बहुत ही अट्रैक्टिव नज़र आएंगे। चाहे तो ड्राई फ्रूट्स भी लगा सकते हैं। अब मैंने एक कढ़ाई को प्रीहीट होने के लिए रख दिया था नमक डालकर और अब इसमें आप इस अपनी प्लेट को ट्रांसफ़र कर दें और करीब 15 से 20 मिनट इन्हें लो फ्लेम पर आप बेक होने दें। कढ़ाई में बिस्किट बनाने के लिए कम से कम 20 मिनट का टाइम लगेगा। फ्लेम को लो रखें। तो देखिए 8-10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं हल्के हल्के बिस्किट फूल भी चुके हैं और हल्के हल्के क्रैक्स भी नज़र आने लगे हैं। अब 18 मिनट के बाद मैंने इन्हें चेक किया तो ये नीचे से मतलब सिके हुए मुझे नज़र आ रहे थे। तो बस अब आप प्लेट को निकाल लें और इसे कम्प्लीटली पहले ठंडा होने दें। गरम बिस्किट को ना छेड़ें और वापस दूसरी प्लेट में अपने बचे हुए बिस्किट को रख दें। तो देखिए ये बिस्किट ठंडे हो गए थे तो मैंने इन्हें उठाया। आप देख सकते हैं इनका कलर टेक्सचर कि कितने अच्छे बिस्किट हमारे बनकर ये तैयार हुए हैं। टेस्ट तो बिल्कुल ऐसा होगा कि कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इन्हें घर में बनाया है। तो देखिए मैं आपको टेक्सचर भी दिखाती हूँ कि अंदर से बिल्कुल क्रंची बिस्किट हमारे बनकर रेडी हुए हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारे टेस्टी से कराची आटे के बिस्किट तैयार हैं। अगर आपको ये रेसिपी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी बनाइए टेस्टी से बिस्किट। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।